तो फाइनली 600 करोड़ की कॉमेडी फनी मूवी देख के आया हूँ। और अगर आपने जो Adipurush movie को 3D में नहीं देखा है तो ज़रूर 3D में देखिए, ऐसा डायरेक्टर का कहना है, क्योंकि उनके हिसाब से जो है ये पूरी मूवी 3D में देखने के लिए बनाई गई है। तो सही महीने में क्या था, तो मैं गया थिएटर और मैंने देखा, जैसे ही मैंने चश्मा लगाया कुछ समय तक तो मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था कि 3D देख रहा हूँ या 2D, क्योंकि कुछ डेप्थ नहीं दिखने को मिल रही थी। और दो तीन बार चश्मा साफ करा, चेंज करा मैंने चश्मा, बट फिर भी सिमिलर प्रॉब्लम। और फिर जाके कुछ शॉर्ट्स में ऐसा लगा कि कुछ 3D है। और अगर मैं बात करूँ शॉर्ट्स की तो मुझे लग रहा था कि तीर वगैरह जो है स्क्रीन से बाहर आते हुए दिखेंगे, हनुमान जी बाहर आते हुए दिखेंगे, बट उतना ज़्यादा कुछ खास इफेक्ट नहीं था। उसका रीज़न ये है कि रियल 3D shoot होता है, इसके लिए जो है कैमरा रिग का यूज़ करा जाता है परफेक्टली, जो है दो कैमरे के बीच का जो है डेप्थ दिखाने के लिए अलग अलग प्रोजेक्टर की मदद से उसको जो है प्रेजेंट करा जाता है। अभी यहाँ पे क्या प्रोसेस हुई है वो पता नहीं, बट वो जो है इफेक्ट क्रिएट नहीं हो पा रहा था। दूसरा चीज़ कि इतना ज़्यादा कलर ग्रेडिंग करा गया था जिसके कारण जो है कुछ चीज़ें जो एकदम ब्लर ब्लर दिख रही थी, और फेस भी काफ़ी काफ़ी शॉर्ट्स में जो है ब्लर ही थे, अच्छे से क्लियरली दिख नहीं रहे थे। तो वो सारे experience रहा 3D में। और कुछ शॉर्ट्स थे गिने चुने एक दो शॉर्ट में बोल सकता हूँ जिसमें कुछ 3D जैसा लगा, और बच्चों को शायद जो है पसंद आ सकता है, बट हम लोग देख रहे थे, मुझे तो उतना खास जो है कुछ 3D effect दिखा नहीं मूवी में। दूसरा Vfx और Animation में काफ़ी सारे प्रॉब्लम थे, तो जो भी Animation Vfx के हमारे स्टूडेंट है या फिर आपका आपको इंटरेस्ट है इसके बारे में तो ज़रूर video को अंत तक देखिए, क्योंकि यहाँ पे कुछ जो है प्रॉब्लम्स ऐसी थी जिसको मैं थोड़ा टेक्निकली एक्सप्लेन करने वाला हूँ। जैसे कि हम Animation यानी कि CGI की बात करी तो यहाँ पे जामवंत जी का जो कैरेक्टर है लुक में और जो रेंडर है वो काफ़ी बेहतर था, बट प्रॉब्लम थी उसके जो Animation और रिग में, ठीक है, उतना जो है परफेक्टली वो Animation करा नहीं गया था। अगर शायद करा भी गया होगा बट उसमें प्रॉब्लम ये थी कि उसको जब प्रेजेंट करा गया और एडिटिंग करा गया तो कंपोजिटिंग में जो है फ्रेम रेट का मुझे प्रॉब्लम लगा, क्योंकि उसको जो है थोड़ा स्लो मोशन में दिखाने के कारण वो जो है जर्क करके जो है प्ले हो रहा था। प्लस में जो है Animation उतना स्मूथ भी नहीं था, उतना रियल भी नहीं था, तो इसके कारण जो है वो जामवंत जी का CGI मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मूवी में इन लोगों ने जो है थोड़ा जो है रियलिस्टिक दिखाने की कोशिश करी है, बट वो कार्टूनी सी लग रहा है, प्लस में जो है वो उतना रियल भी नहीं लग रहा है, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पे गड़बड़ करी है। यहाँ पे होता ये है कि जब हम कंप्लीट CGI film बनाते हैं तो दिक्कत उतनी नहीं आती है, बट उसको जब आप रियल शूट करे हुए रियल लाइफ के कैरेक्टर के साथ उसको जो है एनिमेटेड कैरेक्टर को साथ में दिखाते हो तो फ्रेम रेट है, लाइटिंग है, फिर पोजीशंस है, जो सब ये सारी चीज़ें जो है कैलकुलेट करके मैनेज करके शॉर्ट्स को जो है शूट करना पड़ता है और उसी तरह से जो है एडिट करके CGI भी उसी तरह का डालना पड़ता है। जब ये कॉम्बिनेशन नहीं बन पाता है तब ये सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। अगर आपका जो experience डायरेक्टर का और Vfx जो भी सुपरवाइज़र है उनका डीप नॉलेज नहीं होगा इन चीज़ों के बारे में, तब जाके ये सारे प्रॉब्लम्स जो है देखने को मिलते हैं। अभी इतना बड़ा मूवी का बजट होने के कारण भी जो है इसके सीजीआई इतने जो है ख़राब है और अभी के टाइम पे, क्योंकि अभी तो इतनी सारी टेक्नोलॉजी आ चुकी है और इन्होंने सोचा कि हम अवतार की तरह जो है मिक्सचर करते हैं सीजीआई और जो भी रियल कैरेक्टर है उनका, तो यहाँ पे वो एक मिस कर चुके ये अपॉर्चुनिटी को। तो ये मूवी के थ्रू जो है बेहतर विजुअल्स क्रिएट कर सकते थे जो लाइफ टाइम के लिए उनके लिए अचीवमेंट रहता, बट इसमें जो है काफ़ी सारी गड़बड़ी हो चुकी है और जो सुधारने के पर भी सुधर नहीं रही थी, क्योंकि उन्होंने जो है बीच में टाइम भी लिया था Animation और Vfx को इम्प्रूव करने के लिए, बट उतना खास जो है चेंजेस देखने को नहीं मिला। और स्टार्टिंग का जो यहाँ पे प्रभास अंडर वाटर सीन है वहाँ से बाहर निकलता है, जो फर्स्ट फाइट वहाँ पे दिखाई गई वो तो बहुत ही ख़राब थी। I think वो ना ही दिखाते तो बेहतर था सीन के अंदर। और जितने भी जो है सीजीआई कैरेक्टर थे, कम से कम इस बार तो इन्होंने ये करा है कि शॉर्ट्स ही सारे काट दिए थे, जितने फर्स्ट टीजर में दी बताए गए दिखाए गए थे उतने जो है शॉर्ट्स यहाँ पे हमको देखने उतने ज़्यादा नहीं मिले। और इन्होंने सोचा कि मेन मेन कैरेक्टर को सीजीआई दिखाते हैं और इसमें उन शॉर्ट्स को जो है काफ़ी कम करने के कारण उनका जो कैरेक्टराइजेशन था, जो उनका मूवी में जो भी इम्पोर्टेंस था वो उतना दिखा नहीं पाए। जैसे कि जामवंत जी है, फिर बाली है, तो इस तरह से काफ़ी सारे जो सीजीआई कैरेक्टर थे उनका जो है वो कैरेक्टराइजेशन जो हमें मूवी के अंदर दिखना चाहिए वो अच्छे से नहीं दिख पाया, क्योंकि उन्होंने जो है सीजीआई शॉर्ट्स को जो है काफ़ी शॉर्ट्स को जो है काट दिया है मूवी में से। इसके अलावा बात करें Vfx में भी जो है काफ़ी सारे प्रॉब्लम थे। कुछ जगह पे पीछे जो बैकग्राउंड में मसाले वगैरह जल रही है तो वो कभी कभी जो है रुक जा रही है, ऐसा भी मैंने एक दो शॉर्ट में देखा था। और उसका जो फ्रेम रेट है वो मैच नहीं हो रहा है, कभी जो है एकदम फास्ट घूम रही है, कभी जो है स्लो घूम रही है। तो जो है एक रियल लुक लगना चाहिए था वो इसलिए नहीं लग रहा था क्योंकि अगर वो वहाँ पे रियल मसाले रख देते तो वो अच्छे से काम कर जाती, बट सारी चीज़ें यहाँ पे Vfx CGI से करी गई है, जिसके कारण जो ये बहुत सारा मिसमैच हो रहा था सारी चीज़ें। एक शॉट था फूल वाला, जिसमें जो फूल था वो सीजीआई था, जो बिल्कुल ही मैच नहीं कर रहा था, एकदम जो है जर्क कर करके जो है वो एनिमेट हो रहा था। तो ये सारे प्रॉब्लम्स आपने I think जो ऑब्जर्व करे होंगे मूवी में, जिसमें Animation VFX में जो है काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स अभी भी है इतना टाइम लेने के बाद भी। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी होती है अगर आपने प्रॉपर प्लानिंग से नहीं करी है तो ये सारी दिक्कतें आती रहती है, ठीक है। इसके अलावा मैं बात करूँ तो आपने काफ़ी सारा सुना होगा जो स्टोरी है वो रामायण से ली गई है, बट उसका जो स्टोरी लाइन है वो परफेक्टली उस तरह से नहीं दिखाया गया है। बहुत सारी चीज़ें जो है छेड़छाड़ करी गई है। डायलॉग्स तो बहुत ही बकवास थे इनके, और डायलॉग को फिर से रिप्लेस करने के बाद भी वो कुछ फील नहीं हो रहा है कि ये जो मूवी हमारी थी एक हमारे जो गॉड है, जो एक मर्यादा पुरुषोत्तम है, उनका जो है लुक और जो एक्सप्रेशन होने चाहिए फेस के ऊपर वो नहीं थे। प्रभास काफ़ी एंग्री फेस दिख रहा था। तो ये सारे प्रॉब्लम होने के कारण मूवी जो है डाउनफॉल कर गई है। थिएटर में उतने ज़्यादा लोग भी मुझे आज देखने को नहीं मिले और थ्री डी एक्सपीरियंस भी ठीक ठाक रहा इसका। तो आप कमेंट में बताइए आपने जो है आदिपुरुष देखी या नहीं, और देखी तो आपको कैसी लगी।
ज़्यादातर लोगों को जो है एक्सपेक्टेशन बहुत सारी थी, बट फाइनल जो हमें रिजल्ट देखने को मिला उसमें उतना जो है कुछ इम्प्रूवमेंट नहीं था। सीरियसली एकदम मजाक बना के रख दिया है, क्योंकि ये मूवी मुझे लगता है ये क्रिएटरों ने भी जो है मजाक मजाक में ही बनाई है, क्योंकि ये जो इतना सीरियस टॉपिक है, जितना जो है लोगों को इंस्पायर करने वाला टॉपिक है, उसको जो एकदम कचरा और मजाक और बच्चों के लेवल का जो है क्रिएट करके छोड़ा हुआ है। कुछ भी अच्छा नहीं है, ना ही स्क्रिप्ट अच्छी है, ना ही डायलॉग अच्छे है, ना ही अगर विजुअल की बात करूँ तो विजुअल इन्होंने जो है हॉलीवुड से इंस्पायर करके क्रिएट करे हैं, बट इसमें बहुत सारे जो है टेक्निकल प्रॉब्लम्स है, जिसके कारण जो है ये मूवी देखने का बिल्कुल ही मन नहीं करता है। फिर भी मैंने जो है हिम्मत करके ये मूवी को 3D में जो है देखा और ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं थी। डायरेक्टर ने बोला है कि आप मूवी को 3D में देखिएगा, इसका जो है एक्सपीरियंस नेक्स्ट लेवल का रहेगा, बट उतना कुछ खास 3D इफेक्ट भी नहीं था। Adipurush movie से जो है कंफर्म होता है कि आपकी जो भी स्टोरी है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपने जो है रामायण से जो है स्टोरी को उठाया, बट उसका जो स्टोरी लाइन है, जो प्रेजेंटेशन है, एज इट इज़ नहीं करा। प्लस में जो है क्रिएटिव फ्रीडम के नाम पे जो है भी आपने ये चेंजेस करे, कचरा फैलाया है, वो बिल्कुल ही किसी को पसंद नहीं आया। और मूवी में जो है वो इमोशनल टच भी नहीं है, कोई कैरेक्टर जो है इतना इमोशनल नहीं, कोई भी आपको रुलाता भी नहीं है। तो मूवी में इतना खर्चा करने के बाद भी जो है उतना सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाया। उसका रीज़न है कि जो प्रॉपर स्टोरी लाइन, जो प्रॉपर कैरेक्टराइजेशन करना चाहिए था वो नहीं हुआ है। और डायलॉग भी यार बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हाँ, म्यूज़िक उसका अच्छा है मूवी का, और जो सॉन्ग है वो भी अच्छे है। अभी राम के साथ कनेक्ट करके भी जो है राम को जो है सही से दिखाया नहीं गया है, राघव बोल रहे हैं राम को, और प्लस में जो है जो भी कैरेक्टर उसके हर एक के नाम जो है दूसरे नाम दिए गए हैं। बट अगर इनको जो है रामायण को लेना ही था एज अ रेफरेंस के तौर पे, उसी के बेस के ऊपर बना रहे थे, तो प्रॉपर जो है स्टोरी के साथ वही लुक के साथ अगर बनाते ये मूवी तो सुपर हिट होती मूवी। विजुअल इफेक्ट का ज़रूर यूज़ करें, Animation का यूज़ करें, सीजीआई का यूज़ करें, उससे जो बेहतरीन जो है आप आउटपुट निकाल सकते हो। बट वो आउटपुट जो है लोगों को जो है एक्सेप्टेबल तो होना चाहिए। अभी यहाँ पे ये लुक और जो आउटपुट है लोग एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे कि ये रामायण का लुक हो सकता है, ठीक है। तो ज़रूरी है कि जो भी विजुअल्स हम क्रिएट कर रहे हैं वो लोगों को जो है, क्योंकि यहाँ पे आप फर्स्ट टाइम राम को जो है इंट्रोड्यूस नहीं कर रहे हो, लोगों के दिमाग में ऑलरेडी राम किस तरह से है, उनका बिहेवियर कैसा है, उनका लुक कैसा है, उनका बोलने का तरीका किस टाइप का है, सबके दिमाग में छपा हुआ है। और वहाँ पे आप कुछ अलग टाइप का लुक देते हो, अलग तरीके से उनको प्रेजेंट करते हो, तो जितना भी आप Animation VFX CGI लगा लो, वो चीज़ लोगों को पसंद नहीं आने वाली, ठीक है। तो ये सारा गड़बड़ के कारण जो है मूवी डाउनफॉल कर रहा है। अभी ज़्यादा जो है थिएटर में लोग भी नहीं थे, कुछ ही लोग थे जो हम देख रहे थे 3D में मूवी, और मैं खास 3D experience के लिए गया था, बट उतना कुछ खास जमा नहीं। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको ये मूवी कैसा लगा, वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और Animation Vfx सीखना चाहते हो तो हमारा एंड्रॉयड ऐप है वो ज़रूर प्ले स्टोर पे जाके इंस्टॉल कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपको नए वीडियो में। Thank you for watching friends, फिर मिलते हैं, बाय बाय।